जय श्री राम, जय माँ भवानी। दोस्तों दोस्तों प्रीतम सिंह लोधी को भाजपा फिर से अपनी पार्टी में शामिल करना चाहती है। आखिरकार ये सब हो क्यों रहा है? आखिरकार भारतीय जनता पार्टी ने प्रीतम सिंह लोधी के सामने अपने घुटने क्यों टेक दिए? सब लोग ये सोच रहे हैं, लेकिन ये सब राजनीति है दोस्त। देखिए, पिछोर विधानसभा से प्रीतम सिंह लोधी दो बार चुनाव लड़े और वो भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े थे। पिछली बार कांग्रेस के नेता केपी सिंह से वो ढाई हजार के अंतर से चुनाव हार गए। पिछोर विधानसभा को कांग्रेस का गढ़ कहा जाता है, लेकिन प्रीतम सिंह लोधी ने उस अंतर को ढाई हजार तक कर दिया। अब इस बार प्रीतम सिंह लोधी लगभग जीतने ही वाले थे। इतनी अच्छी तैयारियां हो चुकी थी कि इस बार प्रीतम सिंह लोधी का जीतना बिल्कुल तय था, लेकिन ब्राह्मणों के प्रति जो विवाद खड़ा हुआ था उसे लेकर के सब गड़बड़ हो गया। प्रीतम सिंह लोधी को देख करके भारतीय जनता पार्टी घबरा गई थी कि ये क्या हो गया, उनकी कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या करना है, इसलिए उन्होंने तुरंत उनको अपनी पार्टी से निकाल दिया। लेकिन उनको तुरंत रियलाइज़ हुआ कि ये तो बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि अगर पिछोर विधानसभा को कोई व्यक्ति जिता सकता है तो वो केवल प्रीतम सिंह लोधी हैं। प्रीतम सिंह लोधी ने पिछले कुछ समय से इतना माहौल बदल के रख दिया है कि सिर्फ मध्य प्रदेश में प्रीतम सिंह लोधी, प्रीतम सिंह लोधी का ही नाम गूंज रहा है। और स्पेशली पिछोर विधानसभा की बात करें या चंबल की बात करें तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ प्रीतम सिंह लोधी। अब पिछोर विधानसभा को अगर कोई जिता सकता है तो प्रीतम सिंह लोधी है, और यही सोच करके भारतीय जनता पार्टी ने यह निर्णय लिया कि प्रीतम सिंह लोधी को अपनी पार्टी में फिर से लेना चाहिए और अपनी गलती को सुधार करना चाहिए। इसलिए उन्होंने अपने घुटने फिर से टेक दिए और प्रीतम सिंह लोधी से निवेदन कर दिया कि आप पार्टी में आ जाइए, क्योंकि प्रीतम सिंह लोधी के अलावा और कोई चेहरा उनको नज़र नहीं आ रहा है जो उस सीट को वो जिता पाए। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। जल्द मिलते हैं नई वीडियो में। जय श्री राम, जय माँ भवानी।